हेलो दोस्तों, आज काफ़ी दिनों बाद हम यहाँ पर अगेन बात करने वाले हैं Jindal Saw Ltd से रिलेटेड। Jindal Saw Ltd की अगर हम बात करें कि हमने इससे पहले इससे रिलेटेड वीडियो बनाई है, तो जो हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं उन्हें तो यहाँ पर पता ही होगी कि हमने यहाँ पर कितनी बार वीडियो बनाई है और कब कब बनाई है वो भी उन्हें यहाँ पर पता चलती हुई दिखाई देगी। तो आप यहाँ पर देखोगे जिंदल सॉ की, ठीक है, हमारे चैनल पे, तो आपको पता चलेगा जिंदल सॉ हम यहाँ पर जो वीडियो बना रहे हैं काफ़ी टाइम से यहाँ पर बनाते हुए आ रहे हैं। और यहाँ पर एक बार मैं चले जाता हूँ दोबारा, ठीक है, एक मिनट दीजिएगा मुझे। ओके, यहाँ पर शायद इन्होंने कुछ सेटिंग में छेड़खानी करी है यूट्यूब वालों ने, ठीक है। तो यहाँ पर बात, बात की जाए जिंदल सॉ की, तो जिंदल सॉ की जो वीडियोस है हम यहाँ पर काफ़ी लंबे टाइम से बनाते आ रहे हैं और एक सौ बीस रुपए पे यहाँ पर शेयर को हमने पहली बार दिया गया था यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद आप देख सकते हैं शेयर लगभग दो सौ उन्नीस परसेंट के रिटर्न दे चुका है, ठीक है। तो दो सौ उन्नीस परसेंट के रिटर्न, एक मल्टी बैगर रिटर्न आपको देने के बाद अब शेयर क्या दोबारा हमें लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए, क्या इसमें अभी भी पोटेंशियल है? क्यों? क्योंकि आज आप देखोगे तो पाँच परसेंट शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आया था। तो इससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करते हैं। जिंदल सॉ की बात करें तो यहाँ पर देखिए Jindal Saw Limited the flagship company of P R Jindal group and is the leading global manufacturer, manufacturer and supplier of iron and steel pipes and pellets. तो हम बात कर रहे हैं ये कंपनी है जो, ये कंपनी क्या बनाती हुई दिखाई देती है, ये लीडिंग मैन्युफैक्चरर और सप्लायर है iron, steel and pipes and pellets. तो यहाँ पर इनकी वेबसाइट पे जाइए, इनके एक बार प्रोडक्ट्स पे यहाँ पर क्लिक, क्लिक करिए तो आपको पता चलेगा इनके अलग-अलग तरीके के प्रोडक्ट्स है जो कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आयरन से रिलेटेड, अ, पाइप्स बना जा, बनाए जाते हैं, ठीक है, एज वेल एज पैलेट्स बनाए जाते हैं जो कि अलग-अलग इंडस्ट्री में ऑयल के लिए, गैस सेक्टर के लिए यहाँ पर ट्रांसफर करने के लिए यहाँ पर यूज होते हैं, वो ये प्रोडक्ट कंपनी बनाती हुई नजर आती है। तो आप देखिए अच्छा खासा बिजनेस है। और जिस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर, अ, अगर हम बात करें भारत का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, ठीक है, तो ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पर यूज होने ही होने हैं, ठीक है। तो आप इस कंपनी को इग्नोर नहीं कर सकते, ठीक है ना। तो अच्छी कंपनी है, ऑलरेडी ये शेयर की अगर हम बात करें अच्छे खासे रिटर्न दे चुका है। आगे क्या, तो इससे रिलेटेड हम और आगे बात करेंगे, इसके, अ, फंडामेंटल्स को देखेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और जितना हो सके सीखने की कोशिश करें। जितना आप सीखेंगे उतना यहाँ पर पैसा बनाते हुए नजर आएँगे। सीखने का तरीका वीडियोज है, जाके एक एक करके वीडियोज देखिए, आपको यहाँ पर चीजें समझ में आएगी। एज वेल एज अगर किसी को बारीकियां सीखनी है स्टॉक मार्केट की, ठीक है, और सच में यहाँ पर लॉन्ग टर्म के विजन से यहाँ पर काम करना है और यहाँ पर डेली ब्रेड एंड बटर नहीं, आ, नहीं खोजना, आपको यहाँ पर वेल्थ क्रिएट करनी है, तो यहाँ पर इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven. तो आप basics to advance technical research fundamental ये पूरा का पूरा कोर्स कर सकते हैं, कब लेना है, कब बेचना है और कब यहाँ पर शेयर मूवमेंट के लिए तैयार है, ओके, वो आपको यहाँ पर पता चलेगी।
बीस हजार रुपये का कोर्स है और एक बार कोर्स करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में जाइएगा, काम करिएगा, आपका हमेशा भला ही होता हुआ दिखाई देगा। As well as WhatsApp group है, आप WhatsApp group बारह सौ रुपये पर मंथ दे के WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं। यहाँ पर अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपके लिए पोस्ट कर दिए जाते हैं। और अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है, ओके, पाँच लाख, दस लाख, पचास लाख, एक करोड़ यहाँ पर, तो आप क्या कर सकते हैं, इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मेरे प्रीमियम ग्रुप में यहाँ पर आप ज्वाइन हो सकते हैं, जहाँ पर मैं दो ग्रुप का एक्सेस देता हूँ, एक स्विंग ट्रेड के लिए, एक मिड टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, जहाँ पर मिड टर्म इन्वेस्टमेंट में भी आपके अच्छे खासे पैसे बनते हुए नजर आते हैं, मार्केट को बीट करते हुए, ओके, अच्छे अच्छे, अ, यहाँ पर हम बात करें बड़े बड़े लोगों को बीट करते हुए। दूसरा अगर यहाँ पर, अ, दूसरा स्विंग ट्रेड है, स्विंग ट्रेड में भी अच्छे पैसे आपको बनते हुए नजर आते हैं। तो यहाँ पर आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर हम साथ मिलकर काम कर सकते हैं। जिंदल सॉ की बात करें तो अच्छा खासा यहाँ पर कंपनी है, यहाँ पर देख सकते हैं, अ, यहाँ पर कंपनी अलग-अलग जैसे पाइप, सीमलेस पाइप्स, ये अलग-अलग चीज़ों में ये कंपनी काम करती हुई दिखाई देती है, जो कि यहाँ पर बात करें gas exploration, transportation, as well as power generation, in, uh, drinking water, अ, अ, ये जितने भी पाइप से रिलेटेड कंपनीज है, जहाँ से एक प्लेस से दूसरे प्लेस में यहाँ पर चीज़ें पहुँचानी है, ये कंपनी वो बनाती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर रेवेन्यू इनका अलग-अलग चीज़ों से आता हुआ दिखाई देता है। इंडिया में भी है ये कंपनी और एक्सपोर्ट भी करती हुई नजर आती है, तो अच्छा खासा यहाँ पर चीज़ें दिखाई देती है। एज वेल एज यहाँ पर देखोगे मैं कंपनी का, अ, क्लाइंट, तो क्लाइंट सारे हैं जितने भी ऑयल से रिलेटेड और जितनी भी कंपनी है, जैसे O N G C, oil India, G E, यहाँ पर Thermax, Godrej, as well as S K F, Petrofac, L N T, Proclad, four, ADNOC etcetera. तो यहाँ पर अच्छे खासे यहाँ पर इनके क्या है क्लाइंट है। कंपनी की बात करें, अगेन स्मॉल कैप कंपनी है, ग्यारह हजार छह सौ तिरपन करोड़ रुपए का मार्केट कैप है, सोलह के पी पे, इंडस्ट्री का पी इक्कीस का है, तो अभी भी सस्ता नजर आता है, बट स्टिल मैं आपको कहूंगा पी के बेस पे कभी काम नहीं करते। महंगा है तो भागेगा नहीं, ये, ये एक, अ, गलत बात है। और अगर आप सोच रहे हो सस्ता है भाग जाएगा, तो ये भी एक गलत बात है। R O C R O E कुछ खास नहीं है, लॉन्ग टर्म का विजन देखना मत, ठीक है, बट जब तक आपका साथ दे रहा है तब तक आपको साथ देना है। बासठ परसेंट का यहाँ पर डेट है, किसी तरीके की प्राइसिंग नहीं है। 391 का हाई लगा है, 364 पे शेयर चल रहा है। आज पाँच परसेंट ऊपर था। इंट्रिंसिक वैल्यू को यहाँ पर इसने बीट, अ, अ, क-, शायद आने वाले टाइम में आपको यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे सकता है। दो की फेस वैल्यू है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो जैसे कि स्मॉल कैप कम शेयर है, तो आप देख सकते हैं जब भागता है तो अच्छा खासा रिटर्न देगा, तो टाइमली प्रॉफिट बुक भी करना है, और जब गिरे तो याद रखिए यहाँ पर, अ, सही टाइम पे लेना भी है। अगर ऐसा काम करेंगे तो पैसा आपका बनता हुआ नजर आएगा। आप देख सकते हैं शेयर कहाँ पर पहुंचा हुआ है। इसके अलावा ईयरली बेसिस पे बात करें, कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतरीन है, ठीक है, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नजर नहीं आती, ठीक है। एज वेल एज यहाँ पर आप देखोगे सेल्स ईयरली बेसिस पे सेल्स अच्छी खासी है, एज वेल एज यहाँ पर देखोगे मार्जिन तो मार्जिन अच्छे खासे है, नेट प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट सब कुछ देखिए ये हाईएस्ट एवर ही कंपनी दिखा रही है, ठीक है। एक दो क्वार्टर के रिजल्ट और अच्छे आ सकते हैं, और जब एक दो क्वार्टर के रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूँ अच्छा आ सकते हैं, तो शेयर का प्राइस रुकने नहीं वाला, यहाँ से और ज्यादा भागता हुआ नजर आ सकता है। ईयरली बेसिस पे परफॉर्मेंस की बात करें अच्छा खासा दिखाई देता है कंपनी के, यहाँ पर नेट प्रॉफिट वगैरह मार्जिन सब अच्छा खासा दिखाई देता है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स कंपनी के बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, बोरोइंग कम होती हुई नजर आ रही है। ये क्या है, ये पॉजिटिव फैक्टर है। 300 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगे हुए हैं, 251 करोड़ का इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें तो 200 करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है। पॉजिटिव कैश फ्लो है, ये चीज हमेशा अच्छी मानी जाती है। इसके अलावा बात करें प्रमोटर्स के पास 63.26% के शेयर है, यहाँ देखिए प्रमोटर्स ने शेयर यहाँ पर बढ़ाए हैं, ठीक है। एफ I की बात करें, एफ I के शेयर यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। डी I की बात करें, डी I के पास भी थोड़े बहुत ना के बराबर शेयर है। पब्लिक के पास से शेयर यहाँ पर बेचे जा रहे हैं, ओके निकलते जा रहे हैं, और जो पब्लिक के पास से शेयर का निकलना हमेशा पॉजिटिव चीज ही की तरफ दर्शा, दर्शाता है। यहाँ पर प्रमोटर्स जो यहाँ पर हैं, बात करें जिंदल सॉ एम्प्लॉय वेलफेयर जो फंड होता है, उधर से इन्होंने लगभग forty thousand share three seventy rupees के भाव से यहाँ पर निकाले, लगभग एक करोड़ सैंतालीस लाख रुपए के, ठीक है। इससे पहले यहाँ पर आप देखोगे तो अगस्त में कुछ प्रमोटर्स ने बाइंग भी किया और उस कुछ ने बेचा भी है, तो वो चलता रहेगा, ठीक है। और इन्होंने निकाल दिया, उन्होंने खरीद लिया, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इस चीज को याद रखिएगा। चीजें अगर अच्छी है, ठीक है ना, तो आपका साथ हमेशा देगी, और बेकार है फिर आप कितना भी साथ दी देने की कोशिश करो वो आपका साथ नहीं देती हुई नजर आएगी। यही रियल लाइफ का भी असूल है, और सेम एज इट इज यहाँ पर हम बात करें, यहाँ पर स्टॉक मार्केट में भी सेम एज इट इज ही चीज चलती हुई नजर आती है। आगे बढ़ते हैं, जिंदल सॉ के यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं, बट इससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल नोटिफिकेशन को ऑन, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है, इन चीज़ों को देखे सीखे और इन नंबरों को कॉन्टैक्ट नोट करके अपनी वॉच यहाँ पर कोर्स कर सकते हैं, WhatsApp group में यहाँ पर ऐड हो सकते हैं और साथ में काम करना है तो यहाँ पर आप हमें इस पर एक बार कांटेक्ट करें, बात करके देखें, अगर आपको अच्छा लगता है तो आगे काम करेंगे, नहीं लगता कोई परेशानी नहीं है, ठीक है ना। तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर देखिए जिंदल सॉ ऑलरेडी एक अच्छे खासे रिटर्न दे चुका है, ठीक है। और यहाँ पर एक कंसोलिडेशन मोड पे आप देखोगे तो लगभग लगभग तीन महीने से ये शेयर एक कंसोलिडेशन फेज में घूमता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। और चौथा महीना ही हम कहेंगे कि स्टार्ट हो चुका है इसका शेयर। यहाँ से एक सपोर्ट था, वो सपोर्ट को यहाँ पर टच करके ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है कि तीन सौ पचासी रुपए तक ये दो चार दिन में आता हुआ दिखाई दे जाएगा, ठीक है। और उसके बाद अगर ये इस ले, इस लाइन को क्रॉस करता है, और एग्जैक्ट लेवल मैं आपको बता दूं 392 को लेवल को क्रॉस करता है, तो मैंने एक इंट्रिंसिक वैल्यू आपको दिखाई थी, ठीक है। इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू 559 है, तो ये शेयर यहाँ पर 559 रुपीस की तरफ भागता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे सकता है। और अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊं कि ये शेयर कितना आपको रिटर्न दे सकता है तो उसकी भी एक बार बात कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, तो जैसे ही ये शेयर 396 का लेवल है जो, ठीक है, चार सौ रुपये का लेवल मान के चलिए, ये निकलता है तो ये शेयर नौ सौ रुपये तक जा सकता है। तो अभी भी इसमें एक अच्छी खासी अपसाइड है और आप अगर ये यहाँ तक जाता है तो आपके जब से हमने ये शेयर दिया छह सौ परसेंट के रिटर्न यहाँ पर होते हुए नजर आएँगे और ये कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना, कि ये इस लेवल तक नहीं पहुँच सकता है अगर कंपनी यहाँ पर हर तरीके से साथ दे तो, ठीक है ना। तो थोड़ा कंसोलिडेशन हो सकता है, थोड़ी गिरावट भी हो सकती है, हर चीज के लिए तैयार रहना और फिर जब भागेगा तो अच्छे रिटर्न मिलेंगे ही मिलेंगे। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करना है, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करना है, लाइक कमेंट शेयर करना है और जितना हो सके प्यार बरसाने की कोशिश करना है। Thank you so much, God bless.